इसलामी कलेंडर के अनुसार शबे बारात पर शहवान माह की 14 तारिक को मनाया जाता है और इसलाम धर्म के अनुसार इस रात में पूरी राज जाकर इबादत की जाती है खास तोर पर मस्जित और कबरस्तान में सजावट की जाती है मुस्लिम समुदाय इस रात में कबरस्तान जाकर अपने पूरवजों की कबर को साबसफाई करके वहाँ पर दुआ मांगते हैं इसे तना से मुस्लिम समुदाय जाकर पूरी रात इबादत करती है और मुस्लिम मैं भी बारत कहा जाता है और खास तर्पर और आपको loan किया गया है और उसी की मद्न नजर जो है यहां पर किसी को भी कभ्रस्तान में और मस्जिद में जाने की अनुमती नहीं है और लोग भी इसका पालन करते हुए दिखाई दे रहे हैं कहीं अगर हम बात करें तो आज की दिन यहां पर चलने की जगा नहीं होती थी लेकिन आप देख सकते हैं यहां पर की खाली है और पूरा जो है पुलिस का भारी बंदोबस्त यहां पर लगा हुआ है हमारे साथ यहां पर ट्रस्टी नईम खान मौझूद है हम उनसे बात करते हैं सर्थ जिस तरह से देखा जा रहा है लॉकडाउन है और कहीं न कहीं जो है लोगों का भी समर्थन मिल रहा है लोग अपने घरों से ही इबादत कर रहे हैं कबरस्तान नहीं आ रहे हैं कि देखिए यह तो एक बात बतादू का यह बड़ी भीहानक बीमारी है और एक सो गर्मन को शोख नहीं है कि लॉक्ड़ण करने का यह तो अपने को चाहिए कि अपने को प्रिकॉशन लेना है और आज यह प्रिकॉशन अगर नहीं लेंगे तो काफी बढ़ भी सकता है आज एक मेरे दोस्त है, उन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही, कि शेतान लॉक होने से पर ले अपन लॉक हो गए, इसमें समझ जाएं तो ज्यादा बेतर है, कि लॉक का इसका पालन करें, सरकार का जो आदेश है उसको पालन करें, अपने घरों से फातिया तो अपन कहीं से भी सकते हैं, घर से पढ़ सकते हैं, अबादत कर सकते हैं, यह सारी चीजे करेंगे तो बहुत अच्छी बात है, अगर मुस्लिम समझ जाएं को अगर कहा जाएं कि आम मस्जिद में आ जाएं, जर्गा पनना जाएं, या कबरास्तान ना जाएं, तो कहीं न कहीं लोगों में कर रहे हैं, यह तो बिल्कुल सही बात है, यह खड़े रहे हैं, आज का तो दिन ऐसा रहता है, कि पूरी रात बर कबरस्तान के अंदर बेड़ रहती है, क्योंकि शबरात है, वो है, तो कहने का मतलब सिर्फ इतने हैं, कि यह पालन जो कर रहे हैं, पबलिक खुद अच्छी तरह समझ रही है, जान रही है, और यह एक बहुत अच्छी बात है, इस संदेश है, कि इसके उपर ज्यादा धियान करेंगे, तो ज्यादा बेतर है। जैसे कहीं न कहीं मुस्लिम समुदाय भी अब अपने घरों में हैं, मस्जिदों में और कबरस्टान में न जाकर वो अपने घरों से ही इबादत कर रहे हैं। इस समय मौझूद है हम काउसा के पुराना कबरस्टान पर आपको बता दी कि अलग ये कबरस्टान जो है कुछ दिन पहले बंद कर दिया गया था, लेकिन इसके बदले में एमेम वली स्टीट पर जो है नया कबरस्टान दिया गया था। आज शबे बरात की रात है और ऐसे में आप दे सकते हैं कि ये भी कबरस्टान जो है बंद है, इसके गेट पर बाकाइदा जो है सूचना बोग लगाया गया है कि लोग जो है अपने घरों में रहकर ही जो है इबादत करें। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इस तरह से सासन पर सासन ने लोगों से आवान किया था कि शबे बरात की रात जो है वो अपने घर से ही इबादत करें। और लोगों को भी मुम्रा शहर में देखा जा रहा है कि वो अपने घरों में ही रहकर जो है इबादत कर रहे हैं। बढ़ता ही जा रहा है ये सबसे बड़ी चिंता की बात है और अब हम आपको M.A.M. वली इस्थित कबरस्तान दिखाएंगे कि वहाँ पर किस तरह का बंदोबस्त है क्या वहाँ पर लोग जा रहे हैं या वहाँ पर भी इसी तरह से सूचना बोड लगाया गया है वहाँ पर कबरस्तान का क्या गेट बंद है हम आपको M.A.M. वली इस्थित कबरस्तान के बारे में भी दिखाते हैं और आप मौझूद है M.A.M. वली इस्थित नए कबरस्तान में जहां पर ये नया कबरस्तान बनाए गया था आपको दिखा दें कि ये नया कबरस्तान भी आज जो है पूरी तरह से बंद है यानि कि शबे बरात की जो पहली रात इस कबरस्तान की है लेकिन पूरी तरह से ये कबरस्तान भी बंद है यहाँ पर आपको दिखा दे कि पूरा रोट पे जो है सननाटा है कोई भी बेक्ति यहाँ पर मौजूद नहीं है जिस तरह से लॉकडाउन का जिस तरह से लॉकडाउन है और जिस तरह से सरकार की तरफ से जो आदेश जारी किया गया है कि शबे बरात के रात में जो है लोग कबरस्तान ना जाए और इस तरह से मस्जिद भी बंद कर दे गई है लोगों को मस्जिद में भी जाने से मना किया गया है कहीं न कहीं लोग जो है सरकार की बातों पर अमल कर रहे हैं और उनके कहने के अनुसार नहीं कबरस्तान में जब की शबे बरात की रात है लोग कबरस्तान में भी नहीं जा रहे हैं और मस्जिदों में भी नहीं जा रहे हैं क्योंकि कुरोना वाइरिस संक्रमर जिस तरह से फैलते जा रहा है उसको देखते हुए कहीं न कहीं अब लोगों के दिलों में डर है और जिस वज़े से लोग सरकार के दिये निर्जेशों का पालन कर रहे हैं और अपने घरों में हैं कैमरा में सलमान के साथ इसलामोदिन खान प्रहा टाइम्स मुम्रा